नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे class 9 से ट्वेल्थ की Emc की Worksheet नंबर चौदह को। Emc की हर Worksheet कुछ अलग होती है, हटके होती है, कुछ नया लेकर के आती है और बहुत कुछ नया सिखा करके जाती है। आज की हमारी Worksheet भी कुछ ऐसी रहने वाली है जिसमें हमारा थीम रहेगा डर के साथ डर के पार। पिछली Worksheet का सेम थीम है जिसको हम कंटिन्यू करेंगे। पिछली Worksheet में हमने बात की थी डर के साथ। डर को हमने समझा था कि डर सबको लगता है, आपको भी लगता है, मुझे भी लगता है, आपके पेरेंट्स को भी लगता है, हर किसी को डर लगता है। हर किसी का डर हालांकि अलग अलग होता है। किसी के साथ एग्जाम फियर है, किसी को स्टेज से फियर लगता है यानी कि स्टेज पे जाने से डर लगता है, किसी को अंधेरे से डर लगता है, किसी को अजनबियों के साथ बातचीत करने में डर लगता है, किसी को ऊंचाई से डर लगता है। यानी डर सबको लगता है, धक धक सबके साथ होती है। जैसे आपके घर में गेस्ट आते हैं, आपकी मम्मा आपको बोलती है कि बेटे जा करके उनके साथ बैठ जाइए, बातचीत करिए। आप एक एक्सक्यूज बनाते हो कि मम्मा मुझे अच्छा नहीं लगता। अब जो एक्सक्यूज बना रहे हो लेकिन एग्जैक्टली क्या है वो आपका डर होता है, क्योंकि आप कंफर्टेबल फील नहीं करते, आप ईजी फील नहीं करते। तो ये जो डर होता है वो नई बात नहीं है। यानी आपके साथ अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप लो फील मत कीजिए कि मुझे डर लगता है, आप कंफर्टेबल नहीं हो, सबके साथ है। अब इसको सोल्व कैसे करना है, जो प्रॉब्लम है इसका Solution क्या रहेगा उसके ऊपर हमें सोचना है। Solution ये है कि जो डर होता है वो चोर की तरह होता है। अगर चोर को जैसे हम देख लें तो वो देख करके भाग जाता ना, ऐसे अगर आप डर की तरफ अपनी आंखें दिखाएंगे तो वो डर भाग जाएगा, यानी उसका आपको सामना करना पड़ेगा। आमतौर पे ये होता है जैसे क्लासरूम में आपके फ्रेंड्स के साथ या किसी के साथ आपकी नहीं बनती तो हम उसको इग्नोर कर देते हैं। ओके, इग्नोर किया, बात खत्म। लेकिन यहाँ डर के साथ कुछ अलग सीन है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। अगर आपने इग्नोर करना शुरू कर दिया तो आपका डर है ये बड़ा होता जाएगा, ये ग्रो करता है और एक दिन इतना बड़ा हो जाएगा कि ये डर है वो आपको बहुत ज़्यादा डराएगा, यानी आप उसके पार जा ही नहीं पाओगे। वो दीवार इतनी बड़ी हो जाएगी कि आप उसके पार जंप नहीं कर पाओगे। इसलिए डर जिस चीज़ से लगता है उसका सामना किया जाए, अभी से उसका समाधान किया जाए तो बेटर है, क्योंकि अगर हम बाद में करेंगे तो डर खत्म नहीं होने वाला। दूसरा, जितने भी आपके ड्रीम्स है, जो भी आपके गोल्स है वो पूरे नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जितने भी आपके ड्रीम्स है, जो कुछ भी आप करना चाहते हो उसको करने के लिए आपको डर के पार जाना पड़ेगा, अदरवाइज आप यहीं रह जाओगे। डर के साथ एक और चीज़, मज़ेदार सी चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि डर का मतलब ये नहीं होता कि कोई भी चीज़ करना, जो भी आपके फ्रेंड्स ने बोल दिया कि अच्छा ये करके बताओ, अगर नहीं किया तो आप तो डरपोक हो, ऐसा नहीं होता। डर और डेंजर दो अलग अलग चीज़ें होती हैं। जो आपका फियर है और डेंजर है, दोनों अलग अलग चीज़ होती है। जैसे आग जल रही है, आपका फ्रेंड्स कहे कि आग में हाथ डालो, ओके, आपने मना कर दिया तो फ्रेंड्स है कहेंगे कि अच्छा आप तो डरपोक हो, ये नहीं है, वो डेंजर है, वो वाला डर नहीं है, वो डेंजर है। डेंजर से यानी कि आपने आग में हाथ नहीं डाला तो वो आपकी समझदारी है। जैसे इस एज में काफ़ी सारे बच्चे हैं, स्टंट करते हैं, तेज़ बाइक चलाते हैं, कुछ नहीं चलाते हैं, नहीं चलाते इसका मतलब ये नहीं कि वो डरते हैं, वो समझदार हैं। ओके, जैसे आ, कुछ स्टूडेंट्स हैं वो क्लास को बंक कर जाते हैं, या टीचर से डरते हैं, और दूसरे कहेंगे आप तो डरते हो, टीचर्स के सामने नहीं बोल पाते। तो वो आपकी समझदारी है, वो आपके संस्कार है, वो डर नहीं। मैं नेगेटिव सेंस के डर की बात नहीं कर रहा हूँ। डर जो आपका फियर है, जो आपके सपने हैं, आपके ड्रीम्स है, उनको चेज करने से रोकता है, जो आपको आगे बढ़ने से रोकता है, उस वाले डर की बात करेंगे। तो आपको डर और डेंजर दोनों चीज़ें अलग अलग होती है। पहली चीज़ तो ये समझना है। दूसरा कि कुछ चीज़ों का डर होना अच्छी बात भी है, ठीक। जैसे आपको एग्जाम को लेकर के अगर डर है तो अच्छी बात है, थोड़ा बहुत डर होना चाहिए, क्योंकि तभी तो आप स्टडी कर पाओगे ना। ये देखा कि पहले आपके एग्जाम नहीं थे, आपको डर नहीं लग रहा था, आपने जुलाई तक कुछ भी नहीं किया, अब आप तेजी से दौड़े जा रहे हो, सरपट तोड़ रहे हो, तैयारी कर रहे हो, तो ये डर होना अच्छी बात है क्योंकि आपको सक्सेस मिलेगी। आप अपने पेरेंट्स से डरते हो, आप अपने दादू से डरते हो, अच्छी बात है। टीचर से डरते हो, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये जो डर है वो आपको आगे लेके जाएंगे, कहीं ना कहीं आपको गाइड करें, आप मिसगाइड नहीं हो पाओगे, आप कच्चे में नहीं जा पाओगे, आप पक्के में सही डायरेक्शन में चल पाओगे। तो दो चीज़ें क्लियर कर लीजिए कि डर और डेंजर अलग होता है और कुछ डर आपके अच्छे भी होते हैं, ठीक। तो इस Worksheet में हम बात करेंगे डर के पार के, यानी डर के पार कैसे जाया जाए। तो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ हैं, उनके थ्रू हम समझेंगे कि डर के पार जाने के लिए हमें क्या करना चाहिए और कैसे हम जा सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस Worksheet की। तो सबसे पहले यहाँ पर दिया गया हमें एक एक्टिविटी कि किसी डर का सामना करते हुए हम क्या अनुभव करते हैं, एक गतिविधि करके हम पता लगाएंगे। जैसे यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी दी गई, आप अपने पेरेंट्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना कि ये एक्टिविटी कहाँ करनी है, ऐसी जगह पे करनी है जहाँ पर चोट लगने की संभावना ना हो। ओके, ये चीज़ आप देख लोगे, पार्क में कर सकते हो, घर में कर सकते हो। तो ये पाँच से सात मिनट की एक्टिविटी है, ये घर के बाहर या घर में की जा सकती है, लेकिन ध्यान रहे कि वहाँ पे चोट लगने की संभावना नहीं होनी चाहिए। जैसे इसमें एक्टिविटी ये कि आप अपने फैमिली के किसी एक सदस्य के साथ, अपने फ्रेंड्स के एक सदस्य के साथ आपको ये एक्टिविटी करनी है, तो वो आपकी आंखों पर एक पट्टी बांध देंगे, क्लियर, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है। ऐसे आपकी आंखों के ऊपर एक पट्टी बांध देंगे और फिर उनके निर्देश सुन करके आपको चलना है। वो आपको बताएंगे कि आगे चलना है, पीछे चलना है। जैसे वो कहेंगे कि धीरे चलो, कूदो, तेज चलो, रुको, पीछे चलो, दाएं चलो, बाएं चलो, तो वो उनके इंस्ट्रक्शंस होंगे, उन्हीं इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना और आपको आगे पीछे मूवमेंट करने हैं। तो ये आपके पाँच से सात मिनट की एक्टिविटी होगी। फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ कर सकते हो, फ्रेंड्स के साथ कर सकते हो, लेकिन सेफ होना चाहिए, छत पे बिल्कुल नहीं करना है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए कि ये एक्टिविटी करने के बाद कुछ क्वेश्चंस हैं जिनसे हम समझेंगे कि आपको कैसा अनुभव हुआ। तो यहाँ पे आंखें बंद करने पर चलना कैसा लगा, अजीब लगा होगा। आंखें बंद की चले, क्योंकि आप आमतौर पे देख करके चलते हो तो आपको अजीब लगा होगा, थोड़ा सा डर लगा होगा, और डर इसलिए लगा होगा क्योंकि आपको लगा होगा कि कहीं आप टकरा ना जाओ। ओके, यानी कि आपको डर लगा है। तो ये क्यों लगा है, क्या डर था वास्तव में? नहीं, वो आपके अंदर डर था। क्यों लगा? क्योंकि आप प्रिपेयर नहीं थे, आपको एग्जैक्टली आसपास क्या है उसको एसेस नहीं कर पाए थे, आइडिया नहीं था, परिस्थितियों को नहीं समझे थे, ठीक।
अब कब सबसे अधिक डर लगा और क्यों? सबसे अधिक डर लगा शुरुआत में, जब आपने पहली बार आंखों की पट्टी बांध के आपने पहला कदम रखा था, तब सबसे डर लगा, सबसे ज़्यादा डर लगा था, क्योंकि आपको लगा कि अभी गिरेंगे अभी गिरेंगे। और क्यों लगा? क्योंकि आपका ये पहला अनुभव था। ओके, जैसा मैंने पहले बताया कि डर जो लगता है वो हर किसी को लगता है, और सबसे पहली बार जब हम कोई काम करते हैं तो वो सबसे ज़्यादा लगता है। दूसरी बार, तीसरी बार जब हम काम करते हैं तो कम होता जाता है। तो यहाँ पे पहली बार आप ये कर रहे थे, आपका कोई अनुभव नहीं था, इसलिए आपको डर लगा। दूसरा ये था कि आपका कोऑर्डिनेशन नहीं था, आपके साथी, आपके फैमिली मेम्बर के ऊपर आपको शायद विश्वास थोड़ा सा कम था कि वो कहीं आपको सीधे डायरेक्शन बता रहे हैं या फिर नहीं बता रहे हैं। तीसरा, डर से उभरने के लिए आपने क्या किया? डर से उभरने के लिए आपने थोड़ी सी हिम्मत, खुद के ऊपर विश्वास किया, आपने बाकी सेंसेस को यूज़ किया, आपने महसूस किया कि आसपास क्या कुछ है, याद किया, उसके बाद आप आगे बढ़े। डर के साथ भी ऐसा ही होता है। डर है, उसका अगर हमें सामना करना है तो हमें प्लानिंग बनानी होगी, हमें योजना बनानी होगी, और उसके बाद अगर हम ठीक से असेस कर पाएँ कि डर है किस चीज़ का, अगर हमें ये पता चल गया कि डर किस चीज़ का है, समझो आधा मामला वहीं ख़त्म हो जाता है। क्योंकि कई बार हमें धक धक तो होती है, डर लगता है, लेकिन एग्जैक्टली हमें पता ही नहीं होता कि डर क्यों लग रहा है, है क्या, वहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, इश्यू क्या है। तो यहाँ पे आपने जब समझा कि डर है किसी चीज़ से टकराने का, फिर आपको याद है अच्छा यहाँ तो कोई पेड़ है ही नहीं, अच्छा आगे पेड़ है तो मैं हाथ आगे कर लेता हूँ, टकराएंगे तो पहले से पता चल जाएगा। तो उससे आपने अपने डर को कम कर लिया, यानी कि डर से आप उबर गए, उससे आपने डर को काबू में कर लिया। उसके बाद अगली बार अगर आपको यही एक्टिविटी दोबारा करनी हो तो क्या अनुभव मिलेगा? अगली बार जब आपको एक्टिविटी यही करनी हो तो आप पहले से ऑब्जर्व करोगे आसपास क्या चीज़ें हैं, कर लोगे ना, यानी कि अगली बार आपको डर बिल्कुल नहीं लगेगा। तीसरी बार बिल्कुल नहीं लगेगा। अब यहाँ देखिए, हमें डर क्यों लगता है? जब हम कोई काम पहली बार करते हैं तब लगता है। दूसरा, डर क्यों लगता है? जब हम पहले से तैयार नहीं होते तब लगता है। डर क्यों लगता है? जब हमारे पास कोई प्लानिंग नहीं होती, हम उसके बारे में सोचते नहीं तब लगता है। डर क्यों लगता है? जब हमें पता नहीं होता कि डर किस चीज़ का है। ओके, अगर आपको ये पता है कि डर किस चीज़ का है, ओके, तो आप प्लानिंग कर सकते हो, योजना बना सकते हो, डर आपका छू मंत्र हो जाएगा, गायब हो जाएगा। अब यहाँ पे अगला जो एक क्वेश्चन दिया गया कि अब परिवार के किसी सदस्य को आप वैसे ही निर्देश, डायरेक्शन देनी है, उनको बोलिए, फिर उनका अनुभव आपको पूछना है क्या उनका अनुभव आपसे अलग है, कैसे उनका अनुभव अलग होगा, क्योंकि उन्होंने आपको देखा है डरते हुए, तो वो चीज़ें वो सीख रहे हैं। ठीक, पहला ये कि जब उन्होंने आपको गिरते या फिर आपको चलते देखा तो उन्होंने बाकी परिस्थितियों को, हमारी जो सर्कमस्टांसेस है उनको उन्होंने ऑब्जर्व किया कि क्या कुछ है, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो ये हमारे एक्सपीरियंसेस होते हैं। यहाँ से एक चीज़ और भी आप सीख रहे हो कि दुनिया में सारी गलती हम खुद ही थोड़ी करेंगे, हमें सीखना है, गलतियों से सीखना है, लेकिन दूसरों की गलतियों से भी सीख सकते हैं। ओके, जब दूसरे अगर किसी चीज़ को गड़बड़ करें तो वो चीज़ों से हम सीख सकते हैं, अच्छा भी सीख सकते हैं, पॉजिटिव भी सीख सकते हैं, नेगेटिव भी सीख सकते हैं कि कहाँ पे प्रॉब्लम आई जो हमें अवॉइड करनी है, क्या उन्होंने अच्छा किया जो हमें करना है। ओके, तो यहाँ पर जितने भी हमने क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किए तो एंड में मैं आपका इनका रिटर्न में Solution दे दूंगा, तो need not to worry. Okay, उसके बाद आगे बढ़ते हैं और कुछ और एक्टिविटीज़ के थ्रू हम थोड़ा और समझते हैं कि डर का सामना कैसे किया जाए। तो यहाँ पे डर के क्या क्या प्रभाव हो सकते हैं, डर लगने के क्या कारण हो सकते हैं, क्या डर का कारण जान लेने से उसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। आइए जानते हैं जो जो वॉरेन बफेट है, जिनका शेयर बाजार में बड़ा नाम है, उनका क्या कहना है। ठीक, उसके बाद हम इन सब की बात करेंगे कि डर के क्या प्रभाव हो सकते हैं। जो वॉरेन बफेट है वो आज शेयर बाजार में एक बड़ा नाम है, बहुत जाना पहचाना नाम है, हर कोई उन्हें जानता है। अगर आप थोड़ा बहुत इंटरनेट से या शेयर बाजार से जुड़े हो तो उनके बारे में ज़रूर आपने पढ़ा होगा। एक समय ऐसा था जब उन्हें सफल होने के बावजूद भी उनमें कॉन्फिडेंस नहीं था, आत्मविश्वास नहीं था, यानी डर लगता था। आप देखते होंगे एक स्कूल में टीचर्स हैं, आपको टीच करते हैं, क्लासरूम में बड़े फराटेदार तरीके से टीच करते हैं, फुल कॉन्फिडेंस के साथ। लेकिन कुछ टीचर्स ऐसे हैं जो स्टेज पर अभी भी नहीं जा पाते, क्योंकि वो डर है वो अभी भी है, वो गायब नहीं हुआ है, नहीं हुआ ना। यानी कि आपको ये चीज़ आपने ऑब्जर्व भी की होगी और आपको पता भी होगा कि हाँ ये टीचर्स है वो स्टेज के ऊपर नहीं जाते हैं। कुछ टीचर्स हैं जो डांस अच्छा करते होंगे, लेकिन स्कूल में कभी भी आप फेयरवेल पार्टी है या फिर जो टीचर्स डे है तो वहाँ पे वो अवॉइड करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको डर लगता है। ओके, तो जोन यहाँ पे वॉरेन बफेट की बात की जा रही है तो सफल हो गए थे, लेकिन उनमें कॉन्फिडेंस अभी भी नहीं था। वे सबके सामने अपनी बात, अपने विचार रखने से डरते थे। वे समझ गए थे कि जब तक ये डर रहेगा तब तक वो बड़ी सफलता नहीं प्राप्त कर सकते, तब वो बहुत आगे नहीं जा पाएंगे, जो वो डिजर्व करते हैं उनको कभी नहीं मिल पाएगा। और डर के कारण उनके काफ़ी सारे जो मोमेंट्स जो थे वो इंजॉय कर सकते थे, वो इंजॉय नहीं कर पाए, क्योंकि उनको डर लगता था लोगों के बीच में जाने से, लोगों के साथ बातचीत करने में। इसके लिए उन्होंने क्या किया, डर से दोस्ती की, फ्रेंडशिप कर ली, फ्रेंड बना लिया। उन्होंने पब्लिक स्पीकिंग का कोर्स किया और उसके बाद बोलने का अभ्यास किया और डर गायब हो गया। अगर वो ऐसा ना करते तो क्या होता, आज वो वॉरेन बफेट वो वॉरेन बफेट नहीं होते जिनको हम जानते हैं। वो वॉरेन बफेट उस जगह पे नहीं होते जिसके ऊपर आज हैं, और हमेशा वो डरते रहते। तो सामना किया ना, तो डर के साथ यही होता है। डर जैसा बताया कि वो चोर है, अगर आपने उसके सामने आंखें दिखा दी वो गायब हो जाएगा। पहली बार आपको हिम्मत दिखानी है आंखें दिखाने की, दूसरी बार आपको डर आसपास दिखाई नहीं देगा। ओके, अब यहाँ पे देखिए कि डर के क्या प्रभाव हो सकते हैं। तो डर के बहुत सारे प्रभाव हो सकते हैं। जैसे अगर आपको डर लगता है तो डर के कारण आप अपने ड्रीम्स को चेज नहीं कर पाते, डर के कारण आप एक्टिवली किसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते, डर के कारण आप जो चाहते हो वो नहीं कर पाते, डर के कारण आपके जो सपने वो अधूरे रह जाते हैं, वो डर के प्रभाव होते हैं। जैसे आप गेस्ट के साथ बातचीत करना चाहते हो, नहीं कर पा रहे हो। बहुत सी चीज़ें आप अकेले में सोचते होंगे, रात को सोचते होंगे कि आज अगर मैं पार्टिसिपेट करता ना, जो आपका कविता पाठ हुआ था हिंदी में, या फिर जो आपका डेक्लामेशन हुआ था, कि मैं ये कर सकता था, उसको तो कुछ नहीं आता, कर सकते थे, किया नहीं क्योंकि आपको डर लगता है स्टेज पर जाने में। तो वो बहुत सारे छोटे छोटे मोमेंट्स होते हैं जो हम खो देते हैं क्योंकि हमें डर लगता है। हमें मज़ा आता है कि अच्छा हम भी बाइक राइड करें, हम भी स्कूटी को चलाएं, आपको डर लगता है क्योंकि पहली बार चलाई थी, आप गिर गए थे। तो डर के कई सारे प्रभाव होते हैं, वो हमारे साथ हमेशा रहेगा, वो बड़ा होता जाएगा अगर हम उसका सामना नहीं करेंगे। अब ये कि डर लगने के कारण क्या हो सकते हैं? डर लगने के कारण कई सारे हो सकते हैं। एक तो हमें कॉन्फिडेंस नहीं है, दूसरा दूसरा ये कि हमारे आसपास के जो लोग हैं वो डर को बड़ा कर देते हैं। बेटा टेंथ के एग्जाम होंगे ना, बड़े डिफिकल्ट आते हैं, अच्छा नाइन्थ में टॉप किया, टेंथ में आएगा ना तब पता चलेगा। चिंटू बारह बारह घंटे पढ़ता था, तब जा करके उसके नाइन्टी परसेंट आए। अब ये जो आपके रिलेटिव है, आपके जो फ्रेंड्स है, वो डरा देते हैं, अच्छा उसके साथ ये हुआ था। कई बार अनजाने में सही वो कंपेयर करना शुरू कर देते हैं, वहाँ ये हुआ था, वहाँ वो हुआ, आपको डर लगने लगता है। ओके, या फिर आपका जो पहला एक्सपीरियंस होता है वो अच्छा नहीं होता, उसके कारण डर लगने लगता है। आपने थर्ड क्लास में कहीं पे अटक गए थे, डर लगने लग गया। आपने फोर्थ फिफ्थ क्लास में इंग्लिश को समझने की कोशिश की थी, बोलने की कोशिश की थी, बोल नहीं पाए, मजाक उड़ा दिया गया, डर लगने लग गया। तो पहला अनुभव अगर हमारा अच्छा नहीं है तब डर लगता है। दूसरा डर लगता है जो हमारे आसपास के लोग हैं वो डर को बड़ा करके दिखाते हैं। तीसरा डर तब लगता है जब हम प्रिपेयर नहीं हो। अगर आप तैयारी करके जाते हो एग्जाम में, डर क्या करेगा, कुछ नहीं लगेगा, बड़ा रिलैक्स सा फील करोगे। डर कब लगता है? जब हम होच पोच में, जैसे एग्जाम के लिए मैं जाता था पहले एग्जाम लखनऊ, जयपुर, जोधपुर, काफ़ी जगह एग्जाम्स दिए हैं। तो जो एग्जाम देने के लिए जाते थे तो आमतौर पे देखा कि अगर सुबह जाया जाए, जैसे मैं कभी नहीं गया, सुबह जाते हैं तो एग्जाम सेंटर कहाँ होगा, कहाँ मिलेगा, आमतौर पे मैं उसको एज ए पिकनिक लिया करता था कि पहले दिन गए, रूम वगैरह लिया, एग्जाम सेंटर को देखा, मज़े से जाते थे, टेंशन ही नहीं होती थी। पहले जा करके आराम से ब्रेकफास्ट करके जाओ, मस्त तरीके से, टेंशन नहीं होगी। दूसरा डर का भगाने का एक तरीका यह भी है कि प्लानिंग होनी चाहिए। अगर आपका सिलेबस जैसे प्लानिंग है, आपको पता है एग्जाम में क्या आने वाला, आपको पता है कि आपका कितना सिलेबस आएगा, डर नहीं लगेगा। अगर आपकी प्लानिंग नहीं है, एग्जैक्टली आपको पता ही नहीं है, तो आपको डर लगेगा। ओके, और इसको लगने का कारण मेनली तो यही होता है कि हम मेंटली तौर पे प्रिपेयर नहीं होते, और वैसे भी हमने एग्जैक्टली जो प्रैक्टिकल लेवल पे बात करें तो हमारी तैयारी नहीं होती। अगर हम तैयारी करके जाते हैं तो डर हमें कभी नहीं लग सकता। उसके बाद क्या डर का कारण जान लेने से उसका प्रभाव कम किया जा सकता है? बिल्कुल कम किया जा सकता है। अगर हम डर का कारण जान ले तो डर गायब हो जाएगा। जैसे इसका सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ आपको, जब भी किसी चीज़ से डर लगता है ना, पेज पे लिखिएगा, एक पेज पे लिख लीजिएगा कि आपको डर किस चीज़ से लगता है और क्यों लगता है, तो आधी चीज़ छू मंत्र हो जाएगी। आपको पता चलेगा अच्छा खाम खा डर रहा हूँ, मतलब वो मेरे साथ वाला है, चिंटू है, चिंकी है, पिंकी है, अच्छा वो स्टेज पे बोल सकते हैं, मैं उनसे बेटर हूँ, बोल लूँगा, ये बोल लूँगी, तो वहाँ से डर गायब हो जाएगा। आपको लगता है कि अच्छा वहाँ जा कर के कुछ गड़बड़ हो जाएगी, क्यों हो जाएगी, आप अच्छे से बोल सकते हो, बोल सकते हो तो नहीं लग सकता ना। तो कोई भी चीज़ है जब हम लिखेंगे तो वो एग्जैक्टली हम डर को पकड़ लेंगे कि वो डर है कितना बड़ा। ओके, तब हमारा डर कम हो जाएगा। जैसे एक और चीज़, अच्छी सी चीज़ बताता हूँ, जैसे मैं हमेशा क्या करता हूँ कि मुझे कभी भी डर नहीं लगा, मतलब ज़्यादातर सिचुएशन में स्टेज फियर शुरुआत में रहा है, बाकी डर नहीं लगा। तो डर क्यों नहीं लगा कि हमेशा प्लान ए के साथ बी रखिए। जैसे आपको डर लगता है एग्जाम्स को लेकर के कि एग्जाम में क्या होगा, पता नहीं क्या होगा, तो आपको पचानवे परसेंट लेके आना इस बार, अट्ठानवे लेके आना है। ओके, डर लग रहा है क्या होगा क्या होगा, बहुत टेंशन है, आप बी प्लान सोच लीजिए, ठीक, कि पचानवे लेके आना है, पचानवे नहीं आए तो मिनिमम कितने आ सकते हैं, नब्बे से नीचे नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, सोच लीजिए। तो इसमें रिलैक्स फील करोगे कि अगर ये नहीं हुआ तो वो होगा, उससे बुरा नहीं हो सकता। जैसे आप I S B T गए, I S B T गए और आपको डर लग रहा है अच्छा बस ना मिली तो, आप सोच के रखिए बस नहीं मिली तो ऑटो मिल जाएगा, ऑटो नहीं तो ओला उबेर मिल जाएगा, ओला उबेर नहीं तो फ़ोन है कॉल कर देंगे। ये सोच के रखिए, डर नहीं लगेगा। अगर आपने उनके बारे में नहीं सोचा तो आपको हमेशा डर लगेगा। तो डर को भगाने की एक ईजी से टिप्स है, यानी आपको हमेशा लिखना चाहिए, बी प्लान तैयार रखिए, ओके, डर को असेस कीजिए, हमेशा प्रिपेयर्ड रहिए, तो आपको डर कभी नहीं लगेगा और डर हमेशा गायब हो जाता है जब हम डर को जान लेते हैं। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, कुछ और एक्टिविटीज़ के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ पे एक और एक्टिविटी दी गई, पिछली Worksheet में आप अपने डर के बारे में अपने परिवार के सदस्यों के साथ हमने चर्चा की थी। आप थोड़ा सा और समझते हैं, आप अपने फैमिली और फ्रेंड में जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ आप शेयर कर सकते हो, इस चीज़ के ऊपर डिस्कस कर सकते हो। जैसे आपको तीन अपने फ्रेंड्स हैं, उनके नाम लिखिए, उनका डर का कारण लिखिए, डर से क्या होता है और डर से दोस्ती कैसे की जा सकती है, तो ये आपको लिखना है। जैसे ए बी सी लिख सकते हैं। जैसे एक आपका फ्रेंड है, उसको डर लगता है ऊंचाई से, ठीक, पहला लिख दिया आपने, उसको ऊंचाई से डर लगता है, कारण कि वो बचपन में गिर गया था ऊंचाई से, ठीक। अब उससे दोस्ती कैसे की जा सकती है कि उसे ऊंचाई वाली जगह पे जाना चाहिए, अपने जैसे फैमिली मेम्बर्स हैं उनके साथ वो पर्वतीय हिली जो हिल स्टेशन है वहाँ पे घूमने के लिए जा सकता है। ओके, जैसे स्कूटी से गिर गया था, उसको डर लग रहा है, तो डर लग रहा है तो इस बार वो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ बड़े को बोले, वो सीखने की कोशिश करे, सामना करेगा तभी वो डर जाएगा। ओके, सीखना तो पड़ेगा। तो ये हो सकता है। किसी का हो सकता है एग्जाम फियर, जैसे एग्जाम से डर लग रहा है, क्या करना है, सबसे पहले सिलेबस निकालिए, अपने जहां पर सामने जगह उसके ऊपर सिलेबस लिख दीजिए। पहली चीज़ ये क्लियर होनी चाहिए कि आपका सिलेबस क्या है। दूसरे ये कि आप टाइम टेबल को फॉलो कीजिए, कभी भी डर नहीं लगेगा। और तीसरा, आप जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर है उनको सोल्व कीजिए, क्योंकि पहली चीज़ तो डर लगता है जब हमारे पास टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अगर हम नहीं पढ़ते हैं तब लगता है पता नहीं सिलेबस कवर होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा। ओके, कई बार डर लगता है कि सिलेबस पता नहीं कितना है, क्योंकि वो एग्जैक्टली हमें एकदम से याद नहीं हो पाता। और फिर डर लगता है पेपर कैसा आएगा। अगर आपने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को सोल्व करोगे तो कॉन्फिडेंस है वो सातवें आसमान पे होगा, अच्छा इतना ईजी आता है। वैसे भी एग्जैक्टली आपका टेंथ और ट्वेल्थ का आपकी लाइफ के सबसे ईजी एग्जाम होते हैं, डरने की बात नहीं होती। लेकिन उसको डर कब जाएगा, जब हम उसको एग्जैक्टली देख लेंगे कि डर क्या वास्तव में है, वो डरने वाली बात नहीं है। ओके, तीसरा है, जैसे आपके लिए डर हो सकता है स्टेज फियर का, या दूसरे लोगों से बातचीत करने में आपको डर लगता है तो वो लिख सकते हैं। तो दूसरे लोगों में अगर बातचीत करने का डर लगता है तो पहली चीज़ आपको करना है कि ऐसे लोगों को आप सुनना पहले शुरू कीजिए। गेस्ट आते हैं, हम टीवी से चिपके रहते हैं, मोबाइल से चिपके रहते हैं, कभी डर नहीं जाएगा। लोगों को सुनिए, ऑब्जर्व कीजिए, तब आपको पता चलेगा कैसे बातें करते हैं। और जब भी आप अपनी बात रखो लॉजिक के साथ रखिए, कॉन्फिडेंस आएगा, लोग आपको सुनना पसंद करेंगे। ओके, आपके क्लास में आप देख रहे होंगे कि एक या दो बच्चे ऐसे होते हैं जो कम बोलते हैं, लेकिन जब अपनी बात को रखते हैं मज़ा सा आ जाता है। वो लॉजिक से लॉजिक के साथ बात करते हैं, बकबक नहीं करते हैं। ओके, तो आप ये ऑब्जर्व करोगे तब वो डर आपका जाएगा। ये तीनों के आंसर Solution जो मैंने नीचे रिटर्न में भी दिए हैं, तो वहाँ से आप इनको नोट डाउन कर सकते हो कि कौन से डर हैं जो अपने फ्रेंड्स के हैं और कैसे उनको सॉल्व किया जा सकता है और उनसे क्या प्रॉब्लम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ और एक्टिविटीज़ यहाँ पर दी गई कि अपने यही सेम एक्टिविटीज़ जो हमने ऊपर डिस्कस किए कि डर का कारण, डर का प्रभाव और डर से दोस्ती कैसे की जा सकती है, ये रिपीट कर दिया गया। तो ये हमें लिखना है किन्हीं तीन फ्रेंड्स के साथ, ठीक, जो तीन आपके फ्रेंड्स हैं या आपके फैमिली मेम्बर हो सकते हैं, तो वो हमें करना है। उसके बाद जो लास्ट हमारी एक्टिविटी है कि इसमें हमें एक पोस्टर बनाना है, पोस्टर बनाना है कि कैसे हम किसी डर का सामना कर सकते हैं, यानी कि मैनेज फियर, फेस फियर, उससे रिलेटेड एक पोस्टर बनाना है जो आपको मोटिवेशन देता हो। तो इस टाइप का पोस्टर जरूरी नहीं कि आप इस बॉक्स में बनाओ, एक छोटा सा बना सकते हो Worksheet के साथ, एक बड़ा सा पोस्टर इस टाइप का जो आपको बूस्ट करता हो, अपने स्टडी रूम में, अपने जिस भी रूम में आप स्टडी करते हो वहाँ पर भी लगा लीजिए, पॉजिटिव वाइब्स आएगी हमेशा। ओके, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सेगमेंट की बात करते हैं और सोल्व करते हैं जितने भी हमें टास्क मिले हैं रिटर्न में, इनका आंसर आपको Solution दे देता हूँ। तो यहाँ पे पहला हमें जो टास्क दिया गया था कि आंखें बंद करके चलना कैसा लगा था। जब हमने पहली एक्टिविटी की थी तो आंखें बंद करके चलने से थोड़ा सा डर लग रहा था कि कहीं किसी चीज़ से टकरा ना जाए, ठीक, तो ये डर लगा था। दूसरा, कब सबसे अधिक डर लगा और क्यों? तो जब सबसे पहले शुरुआत की थी तब सबसे अधिक डर लगा था क्योंकि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, ये पहला अनुभव था। और उसके बाद आसपास की चीज़ों को जब महसूस करना शुरू किया तो उतना डर नहीं लगा क्योंकि हमने डर को समझ लिया था कि डर किस चीज़ का और कितना बड़ा है वो डर, ठीक। उसके बाद तीसरा, थर्ड जो हमें टास्क दिया गया, थर्ड हमारा टास्क है कि डर से उबरने के लिए क्या किया आपने, जो डर लग रहा था। तो डर से उबरने के लिए मैंने खुद के ऊपर विश्वास किया, आपने खुद के ऊपर विश्वास किया होगा अगर आपने वो एक्टिविटी की है, करके जरूर देखिएगा। और फिर आपने उन परिस्थितियों को समझा और फिर आप आगे बढ़े। तो जब भी हमें डर लगता है तो सबसे पहले ज़रूरी खुद के ऊपर विश्वास रखें, फिर हम समझें कि डर किस चीज़ का है, फिर हम उसके अकॉर्डिंग प्लानिंग बनाएं, डर गायब हो जाएगा। ओके, उसके बाद चौथा जो हमारा टास्क दिया गया है, फोर्थ हमारा टास्क है कि अगली बार अगर यही गतिविधि आपको फिर से करनी हो तो पहली बार के किस अनुभव का आप प्रयोग करेंगे। तो अगली बार यही गतिविधि अगर फिर से करनी हो तो विश्वास है कि आप बेहतर करोगे। मैं भी अगर वही एक्टिविटी करूँ तो बेहतर करूँगा, क्योंकि हम पहली बार हमने सीख लिया कि हम कैसे सामना करेंगे, उसकी योजना बना लेंगे। ओके, कि हम योजना बनाएंगे। जब हम योजना बनाते हैं तो डर हमारा गायब हो जाता है, डर हमें कम लगता है। डर तब लगता है जब हम पहली बार करते हैं। पहली बार तो ये कि जब हम दूसरी बार करेंगे तो डर नेचुरली कम लगेगा। दूसरा, दूसरी बार हम प्लानिंग के साथ भी जाएंगे।
उसके बाद जो हमारा फिफ्थ टास्क है, फिफ्थ टास्क दिया गया है कि अगर आपके परिवार के सदस्य जिनने जिन्होंने आपको ये गाइडेंस दी थी, जिन्होंने ये एक्टिविटी आपको से करवाई थी, वो खुद करें तो उनका अनुभव कैसा रहेगा और वो अलग रहेगा या फिर सेम रहेगा, अलग रहेगा तो कैसे। तो मेरे पास जब मेरे मेरे साथ अगर मेरे परिवार के सदस्यों ने यह गतिविधि की तो उनके लिए गतिविधि आसान थी। आसान क्यों थी? क्योंकि उन्होंने मुझे इस गतिविधि को करते हुए देखा था और इस चुनौती को अच्छे तरीके से उन्होंने समझ लिया था। और ऐसे ही हम भी समझते हैं, जब हम दूसरों को गिरते हुए देखते हैं कि हाँ वहाँ से पत्थर से टकरा के गिर गए, तो हम भी समझते हैं ना कि वहाँ पत्थर है, गिरना नहीं है, तो वो समझ चुके थे। और ऐसे ही डर जो होता है, हम जब दूसरों का डर देखते हैं तो हम हमें लगता है कि वो इतना बड़ा डर है नहीं, क्योंकि एग्जैक्टली हम ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, वो सीख रहे होते हैं। उसके बाद सिक्स्थ जो हमारी एक्टिविटी दी गई है, सिक्स्थ टास्क है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डर के क्या क्या प्रभाव हो सकते हैं और डर लगने के कारण के क्या कारण हो सकते हैं और क्या डर का कारण जान लेने से उसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। तो डर से एक तो हमारा आत्मविश्वास खो जाता है, दूसरा मन में घबराहट होने लगती है, दिमाग में भगदड़ मच जाती है, हम कुछ और सोच नहीं पाते, खुद को कमज़ोर महसूस करते हैं, दूसरों से कमतर महसूस करते हैं, अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाते, हमेशा उस काम से जी चुराना पसंद करते हैं। तो ये डर के कारण होता है, ठीक। यानी कि डर से हमारे सारे मज़े हैं वो किरकिरे हो जाते हैं, हमारे ड्रीम्स है वो भी अधूरी रह जाते हैं, जो मन में है वो मन में रह जाता है। तो ये प्रभाव होते हैं डर के। अब ये कि डर के कारण क्या होते हैं, तो कई सारे कारण हो सकते हैं। पहला कारण होता है किसी काम को पहली बार करना। जब आप पहली बार कोई भी काम करते हो, पहली बार अकेले आप सफ़र करते हो, पहली बार अकेले आप बैंक में गए थे, पोस्ट ऑफिस में गए थे, पहली बार आपने अकेले शॉपिंग की थी, तो वो डर लगता है, ठीक। दूसरा, आसपास के लोगों द्वारा नकारात्मक अनुभव बताना। आसपास के लोग हैं वो डराते रहते हैं, अच्छा बोर्ड के एग्जाम ये है, अच्छा उसकी तैयारी करें, मेडिकल ले लिया, फंस गए आप तो। तो वो जो अनुभव होते हैं वो उनके अनुभव होते हैं, उनका डर होता है। हम समझ लेते हैं कि वो हमारा डर है। अब किसी को मैथ से डर लगता है तो वो उसकी प्रॉब्लम है, हमारी थोड़ी है, वो हमें थोड़ी जानते कि हमारी क्या एबिलिटीज़ है, तो वो प्रॉब्लम खड़ी करता है, क्योंकि हम माइंड में ये बना लेते हैं अच्छा ऐसा कुछ समस्या होगी। इसके साथ साथ तैयारी ना होना और आत्मविश्वास की कमी, इससे भी डर लगता है। अगर हम किसी चीज़ को लेकर के प्रिपरेशन नहीं है तो हमें डर लगेगा, नेचुरली लगेगा। सुबह असेंबली में आपको बोलना है, थोड़ा सा अगर आपने माइंड सेट कर लिया पहले तो आपको डर नहीं लगेगा। आपने सोचा नहीं एग्जैक्टली आपको बोला गया तो आपको डर लगेगा। ओके, अब बात आती है कि अगर हम डर को पहले से जान लें तो क्या उसके प्रभाव को कम किया जा सकता है? बिल्कुल उसको प्रभाव को कम किया जा सकता है, क्योंकि जब हम उसको जान लेते हैं, जानने का तरीका मैंने बताया कि इसको लिख लीजिए, लिखोगे जान लोगे तो उसका प्रभाव कम हो जाएगा, क्योंकि आपको लगेगा कि जिस चीज़ से आप डरे हो फालतू में ही डरे हो, क्योंकि इतनी बड़ी वो बात ही नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा टास्क दिया गया, नेक्स्ट टास्क है कि परिवार के तीन सदस्यों अथवा दोस्तों के साथ उनके डर के बारे में चर्चा करके हमें जो तालिका दी गई है, जो टेबल दी गई है, उसको हमें पूरा करना है। तो पहला जो आ, हमने जिससे बात की उसका डर है ऊंचाई से डर। कारण हमें बताना है कि वो बचपन में ऊंचाई से गिर गया था, तब से उसको डर लगता है। समाधान क्या हो सकता है कि ऊंचाई का सामना करें, परिवार के साथ पहाड़ी इलाके में घूमने जाएं, डर को आंखें दिखाएं, डर गायब होगा।
परीक्षा से एग्जाम फियर होता है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ, मोस्टली के साथ होता है। तो इसका कारण ये होता है परिवार से उम्मीदें ज़्यादा होती है, हमारा जो हमने लेवल हाई रख लिया है, ओके, कंपटीशन ज़्यादा है, या हमारी प्रिपरेशन नहीं है, पहली बार हम बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं, तो कई सारे कारण हो सकते हैं इस डर के। कैसे इसका Solution क्या रहेगा कि टाइम टेबल के साथ तैयारी करें, कभी भी आपको डर नहीं लगेगा। मैंने हमेशा जब से इलेवेंथ क्लास के बाद, उससे पहले तो नहीं, उससे पहले डर इसलिए नहीं लगता था कि सीरियस नहीं थे, इलेवेंथ के बाद मैंने हमेशा जब भी तैयारी की है टाइम टेबल को फॉलो किया। दिसंबर में मेरा एक जो सिलेबस था वो हमेशा कंप्लीट हुआ है और उसके बाद मज़े में रहते थे। जैन फेब ऐसे लगता है कब एग्जाम होंगे, बहुत टाइम रहता है। तो आप अगर टाइम टेबल के साथ फॉलो करते हो, लास्ट में जो रायता नहीं फैलता, फिर रायता नहीं फैलता तो आपको डर नहीं लगेगा। दूसरा जो लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर है उनके साथ आप प्रैक्टिस कीजिए तो आपको लगेगा कि ये जो एग्जाम होने वाले हैं वो तो हलवा रहेंगे, बहुत आसान रहेंगे। उसके बाद तीसरा जो हमने जिससे बात की उसका डर है लोगों के सामने बोलने में उसको भय लगता है। तो उसका कारण ये है कि आत्मविश्वास की कमी है, या फिर कई बार पेरेंट्स है वो तुलना कर देते हैं, देख वो शर्मा जी का लड़का था कैसे बोल रहा था, तो बोलता ही नहीं है। वो जो कंपैरिजन करते हैं कई बार उसके कारण हमारे में डर आ जाता है, ठीक, क्योंकि तुलना आमतौर पे अक्सर पेरेंट्स कर लेते हैं। उसका समाधान Solution क्या रहेगा, लोगों को ध्यान से सुनिए, क्लास में सुनिए, पेरेंट्स की सुनिए, न्यूज़ सुनिए, और जब भी अपनी बात रखें लॉजिक के राख रखिए, लॉजिक के साथ। ज़्यादा बोलना अच्छी बात नहीं है, ज़्यादा नहीं बोलते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जितना बोलते हो आपके पास लॉजिक होना चाहिए, ताकि दूसरे हैं वो अगर आपके दो वाक्य भी सुने तो उनकी बोलती बंद हो सके। ओके, उसके बाद एट्थ जो हमारा टास्क है, ये लास्ट टास्क है कि एक पोस्टर हमें बनाना है कि डर का सामना कैसे किया जा सकता है। तो एक पोस्टर ये बना हुआ, इस टाइप का आप पोस्टर बना सकते हो बहुत अच्छे तरीके से, और इसी टाइप के एक बड़े पोस्टर को आप अपने स्टडी रूम में या जहाँ पर भी स्टडी करते हो वहाँ पर सामने लगा सकते हो। फियर, फियर के दो मीनिंग होते हैं, फॉरगेट एवरीथिंग एंड रन, सबको भूल जाइए, ओके, और भाग लीजिए, डर से भागिए। दूसरा तरीका है फेस एवरीथिंग एंड राइज, सामना कीजिए और ऊपर उठिए, अपने ड्रीम को चेज कीजिए। It's your choice, आपको डिसाइड करना है कि आपको करना क्या है। अगर आप फेस करोगे फियर को तो आप बहुत आगे जाओगे, अगर आप फेस नहीं करोगे, डरते रहोगे, तो फियर हमेशा आपके पीछे दौड़ता रहेगा और आप अपने ड्रीम को कभी भी अचीव नहीं कर पाओगे। तो ये थी हमारी आज की काफ़ी ईजी इंटरेस्टिंग Worksheet. वैसे सारी Worksheet ईजी होती है, इंटरेस्टिंग होती है, और अगर आपको ये अच्छी लगती है, मेरी तरफ से मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा लेंथी ना हो, क्योंकि अगर लेंथी हो जाए तो भी प्रॉब्लम होती है। बहुत सारी स्टोरीज होती है, बहुत सारे टॉपिक होते हैं जो मुझे इस टॉपिक पर डिस्कस करना अच्छा लगता है, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि इतनी लेंथी ना हो पाए। अगर आपको ये सब कुछ अच्छा लग रहा है तो छोटा सा कमेंट ज़रूर किया कीजिए, ताकि मुझे फीडबैक मिलता रहे कि आपको मज़ा आ रहा है, आप इस कंसेप्ट को समझ रहे हो। यहाँ पे आप Solution करते हो नहीं करते हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क पड़ता है अगर आप इस कंसेप्ट को समझ गए कि कहना क्या चाहती है Emc की Worksheet. अभी हो सकता है आपको इतना इंपॉर्टेंट ना लग रहा हो, लेकिन जब आप लाइफ में थोड़ा आगे बढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो छोटी छोटी चीज़ें बहुत मैटर करती है और यही आपको आगे, सबसे आगे, बहुत आगे लेकर के जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।